नमस्कार जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत हैं मैं हूं गारगी हिंदु धर्में एकादशी का बहुत जादा महत्व है आपने कई एकादशी के बारे में सुना होगा उनमें से एक है उत्पन्ना एकादशी उत्पन्ना इकादशी वृत अगहन महने की कृष्ण पक्ष की ग्यारवी तिथी को करते हैं इस बार ये 20 नवेंबर यानि रविवार को किया जाएगा पुराणों के मताबिक इस दिन से ही इकादशी वृत शुरू हुआ इसी लिए इसे उत्पन्ना इकादशी कहते हैं साथ ही इसे वैतरनी इकादशी भी कहते हैं इस वृत को पुरानों में बहुत ही खास बताया गया है इस बार इस दिन विश्णु जी के साथ ही सूरिय की विशेश पूजा का शुब योग बन रहा है जो तिशाचारिये बताते हैं कि साल भर की सभी एकादशीयों के बारे में सकंद पुरान के वैश्णफखंड में जिक्र है इस खंड के एकादशी महत्म मेर नाम का एक अध्याय है इसमें सभी एकादशीयों की जानकारी दी गई है अगहन के कृष्ण पक्ष की एकादशी के संबन में माननता है कि इस तिथी पर एक देवी प्रकट हुई थी जिने एकादशी की नाम से जाना जाता है इसी वजह से इस एकादशी का नाम उत्पन्ना पड़ा इसके साथ ही कई किवंदती भी इससे जुड़ी है अब ये जानना भी ज़रूरी है कि इस उत्पन्ना इकादशी पर आप क्या करें कि भगवान विश्णू और सूरी की क्रिपा आप पर बनी रहें और आप सारे दुख कष्ट से दूर रहें उत्पन्ना इकादशी की इस तिथी पर विश्णू जी के वरत उफवास करें सुभव उठकर पवित्र नदी सरोबर या घर पर ही सनान से निर्वित होकर घर में पूजा स्तान पर बैट कर भगवान विश्णू की अराधना करें भगवान विश्णू को पीले फूल पसंद है तो उन्हें पीले फूल अरपित करें भगवान विश्णू की विदिवत पूजा करने के बाद आप जरुरत मन्द लोगों को धन और अनाच का दान करें किसी मंदिर में पूजन समागरी चड़ाएं गोशाला में घास और धन का दान करें ठंड के दिनों के लिए जरुत मन्द लोगों को कंबल और गन कपड़े दान करें बाकी खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.thejpt.com को लॉग इन कर सकते हैं दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते हैं जन्भावना टाइम्स नमस्कार